बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। On the demand of Ammam Khan, ये प्रॉब्लम डिफरेंशियल कैलकुलस के इनवलॉप एंड एवोल्यूट चैप्टर से है। Find the envelope of curve, और एक्चुअल में ये लाइन है a x sec alpha minus b y cosec alpha is equal to a square minus b square, where the parameter is alpha. यहाँ पर ए अल्फा, अल्फ़ा जो है वो पैरामीटर है, ए और बी जो है वो कांस्टेंट है, एक्स और वाई वेरिएबल है, और अल्फ़ा की अगर हम एक कोई वैल्यू फिक्स पहले कर देंगे तो एक कोई लाइन मिलेगी। ये लाइन का इक्वेशन इसलिए है क्योंकि एक्स वाई की पावर जो है वो वन है और कांस्टेंट टर्म है, तो इसलिए ये एक एक्स वाई की पावर जो वन वन होती है तो ये एक लाइन के इक्वेशन को डिनोट करता है। तो ये लाइन, एक लाइन तब बनेगी जब हम अल्फ़ा की कोई एक वैल्यू लेंगे, जब हम अल्फ़ा की कोई दूसरी वैल्यू रखेंगे तो दूसरी लाइन का इक्वेशन होगा। और हमें मालूम है लाइन में एक्स वाई वेरिएबल होता है और कांस्टेंट कोई हो, और इस तरीके से अल्फ़ा की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू लेने पर हर एक लाइन मिलेगी। इस तरीके से बहुत सारी जब लाइन मिलेंगी, इनफाइनाइट अल्फ़ा की वैल्यू दी जा सकती हैं, तो वो सारी लाइंस जो होंगी वो फैमिली कहलाती हैं, फैमिली ऑफ लाइंस। तो इसको हम इसलिए फैमिली ऑफ लाइंस का इक्वेशन कहेंगे अगर अल्फ़ा यहाँ पर पैरामीटर है। तो इन उन सभी फैमिली के हर एक मेंबर को टच करने वाला जो कर्व होता है उसी कर्व को हम एनवेलप बोलते हैं। तो उस एनवेलप का हमें इक्वेशन यहाँ पर फाइंड करना है। तो सबसे पहले तो जो गिवन इक्वेशन है उसको हमें लिखना होगा। The equation, the equation of the given, given line का इक्वेशन है, तो गिवन कर्व या given line is straight line का इक्वेशन है ये, तो स्ट्रेट लाइन लेना चाहिए या नहीं हम इसे कह सकते हैं given family of straight line, जैसे कि हमने पहले बोला था स्ट्रेट लाइन इज, ये इक्वेशन लिख देंगे हम a x sec alpha minus b y cosec alpha is equal to a square minus b square. इसे इक्वेशन नंबर वन डाल के यहीं पर छोड़ देंगे। जो भी पैरामीटर होता है उसके रिस्पेक्ट में हम इस को पार्शली डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो उसको डिफ्रेंशिएट करेंगे इक्वेशन एनवेलप का इक्वेशन फाइंड करने के लिए। Differentiating Equation one partially partially with respect to alpha तो अगले पेज पर हम इसको लिखेंगे और हम लोग जानते हैं पार्शियली जब डिफ्रेंसिएशन करते हैं तो अल्फ़ा के लिए ए एक्स कांस्टेंट होगा बी वाई कांस्टेंट होगा और ये कांस्टेंट होगा। तो सेक अल्फ़ा ही और कॉसिक अल्फ़ा ही वेरिएबल होंगे। तो इसलिए ये कांस्टेंट इंटू में है तो इनको हम बाहर लिख लेते हैं। अगले पेज पर यहाँ पर हम इसको कर रहे हैं। तो ए एक्स इंटू में कांस्टेंट बाहर हो गया और सेक अल्फ़ा का अल्फ़ा के रिस्पेक्ट में पार्शियली डिफ्रेंसिएशन करना होगा। तो सेक अल्फ़ा का होता है sec alpha into tan alpha. इसी इसके बाद बी वाई हमें यहाँ पर मिला हुआ है टर्म था और बी वाई इंटू में है, कांस्टेंट है तो इसको हमने बाहर लिख लिया है और हमें कॉसिक अल्फ़ा का डिफ्रेंसिएशन करना है और हम लोग जानते हैं कॉसिक का डिफ्रेंसिएशन, कॉसिक अल्फ़ा का डिफ्रेंसिएशन होता है माइनस का cosec alpha cosec alpha into cot alpha. Right hand side में a square minus b square है और अल्फ़ा के लिए वो कांस्टेंट है, इसलिए इनका डिफ्रेंसिएशन ज़ीरो हो जाएगा। ये माइनस ये माइनस इंटू होके प्लस हो जाएगा तो हमारे पास जो बचा है उसको लिख लेते हैं। A x into sec alpha into sec alpha into tan alpha minus minus plus का b y into cosec alpha into cot alpha is equal to zero. इस इक्वेशन को सॉल्व करके हम अल्फ़ा की वैल्यू या हमें इक्वेशन नंबर वन में जो वैल्यू पुट करना है वो सेक अल्फ़ा और कॉसिक अल्फ़ा की फार्म में वैल्यू वहाँ पर मौजूद है। इक्वेशन नंबर वन में सेक अल्फ़ा और कॉसिक अल्फ़ा है तो उसी फार्म में हमें वैल्यू उनकी मालूम कर लें यहाँ पर इन टर्म्स ऑफ एक्स और वाई और इस वैल्यू यहाँ से जो वैल्यू मिलेगी वो अल्फ़ा की हमने जैसे बताया सेक अल्फ़ा और कॉसिक अल्फ़ा की इक्वेशन नंबर वन में रखने की, तो वहाँ पर जब रख देंगे तो अल्फ़ा एलिमिनेट हो जाएगा। अल्फ़ा जैसे ही एलिमिनेट होगा तो इक्वेशन नंबर वन में जो हमने वैल्यू रखने के बाद एलिमिनेट किया है तो जो इक्वेशन मिलेगा वो इन्वेलॉप का इक्वेशन ही होगा। तो हमारे यहाँ पर कोशिश होगी कि अल्फ़ा की कुछ ऐसी सूटेबल वैल्यू फाइंड कर लें, वो चाहे वो किसी की फार्म में हो, साइन कॉस टेन, तो उससे हमें सेक और सेक अल्फ़ा और कॉसिक अल्फ़ा की वैल्यू को आसानी से फाइंड कर सकते हैं। तो इसलिए हमें ये दो टर्म हैं, इनमें से इस किसी एक टर्म को राइट हैंड साइड में ट्रांसपोज करना होगा। तो a x into Sec alpha into tan alpha is equal to minus V Y cosec alpha into cot alpha. अब सभी को साइन और कॉस में कन्वर्ट कर दें तो हमारे लिए आसानी रहेगी। तो सेक अल्फ़ा की वैल्यू हम लोग जानते हैं वन अपान कॉस अल्फ़ा के इक्वल होती है, जबकि टेन अल्फ़ा की value sine alpha upon cos alpha होती है। इसी तरीके से राइट हैंड साइड में भी कॉसिक की वैल्यू को हम लिख सकते हैं वन अपान साइन अल्फ़ा और कॉट की वैल्यू को कॉस अल्फ़ा अपान साइन अल्फ़ा लिखा जा सकता है। अब यहाँ पर हम ट्रांसपोज कर लेंगे अल्फ़ा को एक तरफ। देखिए sine into sine sine square हो जाएगा, इसको जब हम राइट से लेफ़्ट में जाएंगे ले जाएंगे तो ये अभी तो डिनोमिनेटर में है, जब हम राइट से लेफ़्ट में ले जाएंगे तो न्यूमरेटर में पहले से जो मौजूद साइन अल्फ़ा उसके साथ मल्टीप्लाई होके ये sine square sorry sine cube alpha हो जाएगा। इसी तरीके से कॉस, ये इस कॉस को जब हम लेफ़्ट में ले जाएंगे, अभी तो ये न्यूमरेटर में है, और जब लेफ़्ट हैंड साइड ले जाएंगे कुल साइन के तो ये डिनोमिनेटर में इन कॉस के साथ में आ जाएगा, तो कॉस की पावर थ्री अल्फ़ा हो जाएगी। राइट हैंड साइड में अभी बचेगा ओनली यहाँ पर वी वाई, और लेफ़्ट में जो ए एक्स है इसको हम जब लेके आएंगे न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर में आ जाएगा अगर हम राइट हैंड साइड में ट्रांसपोज करते हैं। और हम लोग जानते हैं साइन अपान कॉस की वैल्यू टेन के इक्वल होती है, अल्फ़ा है लिख दीजिए, पावर थ्री थी दोनों को लिख दीजिए, माइनस बी वाई अपान में ए एक्स। तो इस तरीके से अभी हमें टेन अल्फ़ा की फार्म में ये वैल्यू आई है, यानी टेन क्यूब आया तो इससे हम टेन अल्फ़ा की वैल्यू भी फाइंड कर सकते हैं। तो टेन अल्फ़ा की वैल्यू को जब हम यहाँ से फाइंड करेंगे तो चूँकि ये क्यूब रूट जो निकल निकालते हैं हम लोग लेते हैं माइनस का, तो वही माइनस का ही होता है, इसलिए ये tan alpha is equal to हो जाएगा माइनस का इसमें बी वाई की पावर भी, जब यहाँ से क्यूब हटाएंगे तो राइट हैंड साइड में पावर वन अपान थ्री लग जाएगी, तो दोनों की पावर भी वन बाई थ्री हो जाएगी, और माइनस का क्यूब रूट भी माइनस होता है। हालांकि तीन वैल्यू होंगी इसमें, दो इमेजिनरी हो जाएंगी तो उसको हमने छोड़ दिया है, सिर्फ एक वैल्यू ये आपके सामने दिख रही है रियल, इसको ही हमें कंसीडर करना होगा। अब ये टेन अल्फ़ा से हम इसके साइन को जो है वो, जैसे हम लोग जानते हैं कि टेन जो होता है वो परपेंडिकुलर अपान बेस होता है, तो उस बेस पर हम इस साइन को हम इस यहाँ पर भी लिख सकते हैं, इधर भी लिख सकते हैं। उस बेस पर हम कॉस अल्फ़ा की वैल्यू या हम कहें सेक अल्फ़ा और कॉसिक अल्फ़ा की वैल्यू जो है इक्वेशन नंबर वन में पुट करने के लिए निकालेंगे तो उसके साइन भी डिफ़र करेंगे। तो इसमें एक सबसे पहले ट्रायंगल बना देते हैं और ट्रायंगल बनाने के बाद में ये अल्फ़ा इस एंगल को कह देते हैं, ये रफ का काम है और ये 90 डिग्री। और टेन में होता है, आप माइनस साइन को किसी एक जगह पर ले जा सकते हैं, यानी या तो न्यूमरेटर में ले जाएँ वी वाई की पावर वन बाई थ्री अपान में a x power one by three plus हो जाएगी, या फिर इसको ऐसे भी लिख सकते हैं वी वाई की पावर वन बाई थ्री को ये। अब हम दोनों ही कंडीशन को हमको लेके चलना पड़ेगा। तो पहले हम इस कंडीशन को लेके चलते हैं, जब न्यूमरेटर में माइनस है तो ऐसे में टेन जो होता है वो परपेंडिकुलर अपान बेस होता है, तो परपेंडिकुलर हो गया माइनस वी वाई की पावर वन बाई थ्री और बेस हो जाएगा ए एक्स की पावर वन बाई थ्री। और पाइथागोरस का जब यूज़ करते हैं कि हम हाइपोटेन्यूज़ की वैल्यू को निकालेंगे, फाइंड करेंगे, तो ये न्यूमरेटर का स्क्वायर करेंगे तो ए एक्स की पावर जो वन बाई थ्री थी वो टू बाई थ्री हो जाएगी और प्लस ऐसे ही यहाँ पर इसका जब स्क्वायर करेंगे तो माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा और बी वाई की पावर जो वन बाई थ्री थी वो अब टू बाई थ्री हो जाएगी। इस तरीके से हम यहाँ पर सेक अल्फ़ा की वैल्यू और जो हमें ज़रूरत है इक्वेशन नंबर वन में और कॉसिक अल्फ़ा की वैल्यू वो हम यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। तो जब हम इसको लेंगे वैल्यू को तब हमें सेक अल्फ़ा की वैल्यू, सेक अल्फ़ा की वैल्यू यहाँ पर यानी या सेक अल्फ़ा की वैल्यू मिल जाएगी। सेक होता है बेस अपान, तो बेस यहाँ पर हो जाएगा ए एक्स की power one by three upon sorry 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 यहाँ पर हाइपोटेन्यूज अपान बेस होता है, तो हाइपोटेन्यूज की वैल्यू तो ये है, क्योंकि हम सेक की वैल्यू निकालना है, क्योंकि मेरे माइंड में कॉस था जिसका रेसिप्रोकल सेक होता है, तो इसलिए इसको हमने किया था। तो ये हाइपोटेन्यूज अपान बेस होता है, तो हाइपोटेन्यूज की वैल्यू ए एक्स की power two by three plus b y की पावर टू बाई थ्री और अपान में बेस हो जाएगा जो ए एक्स की पावर वन बाई थ्री। ऐसे फिर हम कॉसेक, कॉसेक अल्फ़ा की बात करेंगे तो उसमें भी हाइपोटेन्यूज अपान परपेंडिकुलर होता है, तो हाइपोटेन्यूज की वैल्यू ए एक्स की power two by three plus b y की पावर टू बाई थ्री अपान में माइनस का होगा ये बी वाई की पावर वन बाई थ्री। अब अगर हम इस कंडीशन को लेते हैं तो उसमें जो है बेस परपेंडिकुलर अपान बेस, तो बेस जो होगा माइनस हो जाएगा। तो ऐसे केस में हम इसके दूसरा जो पेयर होगा उसको लिखेंगे एंड यानी सेक अल्फ़ा की वैल्यू तब उस केस में ये माइनस हो जाएगा, यानी डिनोमिनेटर में तो ऐसे ही न्यूमरेटर में ऐसे ही लिख दें ए एक्स की power two by three plus b y की पावर टू बाई थ्री, ये वैल्यू जो होगी माइनस में हो जाएगी ए एक्स की पावर वन बाई थ्री और जो कॉसिक की वैल्यू होगी, यानी कॉसेक अल्फ़ा, वो यहाँ पर प्लस का हो जाएगा बी वाई की पावर वन बाई थ्री और न्यूमरेटर में तो वही होगा, यानी ए एक्स की power two by three plus b y की पावर टू बाई थ्री। क्योंकि दोनों ही केस हो सकते हैं तो इसलिए हम इन, इसको दोनों, इस दोनों पॉसिबिलिटी को एक साथ लेके चलना होगा और इक्वेशन में वैल्यू पुट कर देंगे। तो एक बार ये देखें, ध्यान रहे कि जब ये सेक पॉजिटिव है तो कॉसिक निगेटिव है और जब सेक निगेटिव है तो कॉसिक पॉजिटिव है। इस तरीके से हमें इक्वेशन में वैल्यू पुट करना पड़ेगी। तो ये वैल्यूज़ जो हमने फाइंड की है इसे इक्वेशन नंबर वन में पुट करके हम अल्फ़ा को एलिमिनेट करके इक्वेशन ऑफ इन्वॉल्व फाइंड कर लेंगे। तो putting these values these values in equation number one one में रखेंगे तो इन्वॉल्व का इक्वेशन हमारे आ जाएगा। तो इसे सॉल्व करना होगा। इक्वेशन नंबर वन हमारा ये था, इसमें ए एक्स है और सेक अल्फ़ा की वैल्यू को हमें रखना है। तो a x a x into sec alpha, sec alpha की वैल्यू को ध्यान रहे कि हमें पॉजिटिव और निगेटिव ये सारी एक साथ रखना है। तो इस साइन को यहाँ शुरू में लिख लें तो इस साइन को यहाँ पर शुरू में प्लस है तो इसका माइनस, तो दोनों एक साथ रखना है। यानी हम अगर वैल्यू प्लस ले रहे हैं और फिर इसके बाद में माइनस रख रहे हैं, दोनों एक साथ ये काम चल रहे हैं। तो न्यूमरेटर में तो है हमारे पास ए एक्स की power two by three plus b y की पावर टू बाई थ्री, जबकि डिनोमिनेटर में ए एक्स की पावर वन बाई थ्री है। ये हमने सेक अल्फ़ा की वैल्यू को यहाँ पर पुट कर दिया है। तो उसके बाद माइनस का साइन है, इक्वेशन नंबर वन में की बात कर रहे हैं, माइनस का बी वाई है और कॉसिक अल्फ़ा की वैल्यू रखेंगे। और हमने भी जैसे कि पहले बताया कि जब हम सेक अल्फ़ा को पॉजिटिव ले रहे हैं तो कॉसिक माइनस हो रहा है, और जब हम सेक को माइनस ले रहे हैं तो कॉसिक पॉजिटिव हो रहा है। तो इस साइन को थोड़ा सा, क्योंकि ये सेक अल्फ़ा की वैल्यू है, जब हमने इसे पॉजिटिव लिया है तो सेक अल्फ़ा की वैल्यू निगेटिव होगी, जब इसको निगेटिव लिया है तो ये वैल्यू पॉजिटिव होगी। और अब हम यहाँ पर कॉसिक अल्फ़ा की वैल्यू रख दें, ये प्लस वाली ली थी तो ये कॉसिक की वैल्यू माइनस वाली, यानी न्यूमेरिकल वैल्यू सेम है और साइन तो हम पहले ही लिखा लिख चुके हैं, तो इसलिए सिर्फ हमें न्यूमेरिकल वैल्यूज़ की रखना होगी जो भी है। तो ये वैल्यू है स्क्वायर रूट ए एक्स की power two by three plus b y की पावर टू बाई थ्री अपान में बी बाई की पावर वन बाई थ्री और ब्रैकेट क्लोज, और राइट हैंड साइड में चल रहा है उसको लिख देंगे a square minus b square.
अब इस माइनस को अगर हम अंदर मल्टीप्लाई कर दें, यानी माइनस साइन को यहाँ से बाहर ले लें तो प्लस हो जाएगा। फ़ायदा ये मिलेगा ये दोनों न्यूमरेटर में एक जैसे हो जाएंगे तो हमें कॉमन लेने में आसानी हुई, कैलकुलेशन सिंपल हो जाएगा। तो इसलिए हम माइनस साइन को चाहे बाहर कॉमन ले लें तो ये साइन चेंज हो जाएंगे, ये माइनस का प्लस और प्लस वाला माइनस, या माइनस को अंदर ले जाएंगे तो ये इधर प्लस हो जाएगा, ये साइन भी चेंज हो जाएंगे। तो कुछ भी कह दें इसको हमें। तो हम अगले स्टेप को यहाँ पर लिख रहे हैं ए एक्स, और एक साथ में एक काम ये भी करते हुए चलें कि ए एक्स की पावर अभी यहाँ पर वन है और यहाँ पर ए एक्स की power one by three divide हो रहा है, तो इसमें से ये वाली पावर माइनस हो जाएगी। ऐसे यहाँ पर भी हो जाएगी, बी वाई की पावर यहाँ वन है और यहाँ पर बी वाई की power one by three divide हो रहा है, पावर माइनस हो जाएगी न्यूमरेटर में वाली पावर में से डिनोमिनेटर वाली पावर। तो इसे लिखा जा सकता है इस तरीके से, ए एक्स की पावर वन में से माइनस करेंगे वन बाई थ्री और ब्रैकेट में वही sign plus minus square root a x की power two by three plus b y की पावर टू बाई थ्री और ये साइन प्लस हो जाएगा और बी वाई की पावर वन में से माइनस हो जाएगी वन बाई थ्री और plus minus square root square root a x की power two by three plus b y की पावर टू बाई थ्री और राइट हैंड साइड में a square minus b square. अब ये ब्रैकेट तो देखते हैं कि कॉमन है, इसको हम इसके साइन सहित पूरे इस बड़े ब्रैकेट को ही कॉमन ले लेते हैं। Plus minus square root a x की power two by three plus b y की पावर टू बाई थ्री। ये पूरा ब्रैकेट बाहर लेने पर ये इसमें बच रही है पावर, जब वन में से वन बाई थ्री माइनस करेंगे टू बाई थ्री बचेगा, तो इसे सॉल्व कर लेना चाहिए पहले में। अब ये बच रही पावर इसको इस ब्रैकेट में हम लिख रहे हैं ए एक्स की पावर टू बाई थ्री ये बचा हुआ है और प्लस ये बचा हुआ है जिसमें सॉल्व करेंगे तो वन में से वन बाई थ्री माइनस हो रहा है तो ये टू बाई थ्री बचेगा। राइट हैंड साइड में a square minus b square. अब देख रहे हैं कि ये जो है सेम है वैल्यू, ये पावर वन है और ये रूट हटाएंगे तो पावर वन बाई टू और इंटू हो रहा है तो सेम बेस जब होता है यानी ए एक्स की पावर टू बाई थ्री है प्लस बी वाई की पावर टू बाई थ्री है, तो इसकी वन पावर और इसकी हाफ पावर जोड़ के वन और हाफ जोड़ेंगे तो थ्री बाई टू हो जाएगा और इस प्लस माइनस साइन को हमने लेफ़्ट से राइट में पहुंचा दिया a square minus b square. अब दोनों तरफ इस स्क्वायर होल अप स्क्वायर कर लेते हैं। अगर हम दोनों तरफ होल अप स्क्वायर करेंगे तो ये टू कैंसिल हो जाएँगे, अपान में से टू हट जाएगा तो बचेगा ए एक्स की power two by three plus b y की power two by three whole power three हो जाएगी यहाँ पर। और ये होल आप स्क्वायर करने पर ये पॉजिटिव होगा तब तो ये a square minus b square का साइन तो पॉजिटिव ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं, स्क्वायर हो गया। लेकिन अब निगेटिव अगर ये माइनस का इतना है और इसका होल आप स्क्वायर कर रहे हैं तो भी ये पॉजिटिव हो जाएगा, इतना आ जाएगा दोनों केस में पॉजिटिव निगेटिव ऐसे। अब थ्री पावर अगर इधर अपान वाली हटाएँगे, ये पावर थ्री हटाएँगे लेफ्ट हैंड साइड से, तो हमें राइट हैंड साइड में हम लोग जानते हैं कि पावर अपान में पहुंच जाएगी, यानी a square minus b square की जो इतनी पावर है टू थी अपान में थ्री हो जाएगी, ये थ्री हटाएंगे तो अपान में थ्री क्यूब यानी क्यूब रूट यहाँ पर आ जाएगा। और यही अभी चल रहा था, एनवेलप का इक्वेशन चल रहा था। इक्वेशन नंबर वन से हमने अल्फ़ा को एलिमिनेट किया था, इक्वेशन नंबर अल्फ़ा को तो एलिमिनेट करने के बाद जो इक्वेशन मिला है वो आपको मालूम है कि इन्वेलप के इक्वेशन ही था। तो ये इक्वेशन लास्ट में आया है तो इससे हम कह सकते हैं सॉल्व होके आ गया है, तो इसे कह सकते हैं which is the required equation of envelope, which is the required equation of, which is equation of required envelope, is the equation of, uh, uh, which is the required equation of uh, envelope. ये हमको लेके आना था। Thank you very much indeed for listening me. व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।